नमस्कार दोस्तों, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया के चैनल में आपका स्वागत है। कृपया हमें अपना स्नेह व सहयोग प्रदान करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। साथ ही अपने आत्मीयजनों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर करें। आपका जीवन मंगलमय हो। लाइक करें, शेयर करें। आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु चैनल।
राधे राधे, जय श्री कृष्णा। नमस्कार, मैं आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया, गायत्री महामंत्र। ओ भूर्भुवः स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुर्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। तस्मै श्री गुरुवे नमः। मित्रों, आज हम आपसे, जब हम अपने घर में या तो नित्य पूजन करते हैं या कोई धार्मिक आयोजन करते हैं, यज्ञ आदि का कार्यक्रम करते हैं, सत्यनारायण की कथा है, सुंदरकांड का पाठ है, किसी प्रकार का कोई भी धार्मिक आयोजन जब हम करते हैं घर में, तो उसमें लगने वाली वस्तुओं को हम बड़ी श्रद्धा और विश्वास के साथ में खरीद करके लाते हैं। फूल तोड़ते हैं या किसी दुकानदार के यहाँ से फूल लेकर के आते हैं। लेकिन जब हमारी पूजा समाप्त हो जाती है या आप जो नित्य पूजन करते हैं, दूसरे दिन जो है आप उन फूलों को और जो भी आपने सामग्री चढ़ाई उसको उठा करके ऐसी कहीं भी फेंक देते हैं। तो इस प्रकार से यदि आप करते हैं तो यह उन सामग्रियों के प्रति आपका जो है दुराभाव है। इस प्रकार से आपको उनके साथ में व्यवहार नहीं करना चाहिए। आपके घर में जो भी व्यक्ति रहते हैं वो आपके बड़े श्रद्धेय रहते हैं, श्रद्धा के पात्र रहते हैं। लेकिन जब उनकी मृत्यु हो जाती है तो माना कि उनके शरीर को ज़्यादा देर तक हम नहीं रख सकते हैं, जबकि हम उसे बहुत प्यार करते थे। लेकिन इसके बावजूद भी आप उनके उस शरीर को कहीं भी ऐसी रोड पर तो फेंक कर नहीं जाते, किसी जंगल में तो फेंक करके नहीं जाते, बल्कि उनका सार्वजनिक रूप से आप जो है सभी नाते रिश्तेदार सम्मिलित होते हैं और फिर उनका दाह संस्कार करते हैं। फिर उसके पश्चात उनकी जो अस्थियाँ रहती हैं उसको किसी पवित्र नदी में, गंगा में, हरिद्वार में या त्रिवेणी संगम इत्यादि में या यमुना में आप प्रवाहित करते हैं। तो फिर जब हम पूजन सामग्री जो हमारी रहती है, जिसके के लिए हम बड़े आदर्श सत्कार के साथ में उन सामग्रियों को इकट्ठा करते हैं, उस सामग्री को यदि आप ऐसे ही फेंक देंगे तो फिर कैसे काम बनेगा। आप जब सूर्य सूर्य को अर्घ दे रहे हैं तो आपका जो पानी है वो बाजू में ही एक गंदा नाला है, उसमें यदि वो पानी जा रहा है तो फिर वो आपका जो सूर्य का अर्घ देना कितना उचित होगा। इसलिए कभी भी यदि आप सूर्य को अर्घ देते हैं तो इस जगह इस प्रकार से ऐसी जगह देनी चाहिए, या तो तुलसी के पौधे पर आप डालें या ऐसी जगह पर डालें कि वह जो पानी बह कर के जाए तो उतनी दूर तक जाते जाते सूख जाए कि वो नाली में उसका पानी ना जा पाए। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना चाहिए। जब हम पूजा करते हैं या तो नित्य पूजन करते हैं या हम घर में किसी प्रकार का कोई भी धार्मिक आयोजन करते हैं तो उस जो सामग्री बच जाती है, जो आसपास बिखर जाती है, उसको कभी भी झाड़ू से साफ़ नहीं करना चाहिए, बल्कि एक अच्छा साफ़ कपड़ा लेना चाहिए, उससे उसको इकट्ठा करके और फिर किसी जो थैली में उसको रख करके किसी नदी, तालाब आदि में आपको उसको विसर्जन करना चाहिए। यदि आप जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर यदि इस प्रकार का कोई साधन नहीं है, कोई नदी तालाब पास में नहीं है, तो आप किसी झाड़ के पास में, ऐसे झाड़ के पास में कि जहाँ किसी के पैर इत्यादि ना पड़ते हों, ऐसे झाड़ के पास में उन सामग्रियों को छोड़ सकते हैं। जो चावल रहते हैं, जिसे हम अक्षत कहते हैं, उनके लिए आप जो चींटियों के लिए या पक्षियों के लिए आप डाल सकते हैं। जो नैवेद्य रहता है, जो प्रसाद रहता है, वो किसी झाड़ के पास में आप डाल सकते हैं ताकि चींटे या जो चींटियाँ रहती वो उसको खाएं। या ज़्यादा साम ज़्यादा मात्रा में है तो आप गाय इत्यादि को आप खिला सकते हैं। लेकिन यदि आप उस सामग्री को ऐसी फेंक देंगे तो उससे क्या होगा कि वो सामग्री लोगों के पैर के नीचे आएगी और जो श्रद्धा और भाव आपके अंदर था वो फिर आपका ख़त्म हो जाएगा।
जिस प्रकार से कि हमारे प्रियजन कोई बहुत दूर हमसे रहते हैं, लेकिन फिर भी उनके प्रति हमारा स्नेह और प्यार बना रहता है। यदि उनको कोई तकलीफ़ होती है तो हमें एहसास होता है। इसी प्रकार से जब आप पूजन की सामग्री जो है वो आप जब जल में या किसी पशु पक्षी के लिए देते हैं या चींटी आदि के लिए किसी झाड़ के पास में छोड़ देते हैं, तो जब वो उसका भरण पोषण करते हैं, जब उसको खाती हैं, तो निश्चित रूप से उनकी आत्मा जो है वो कहीं से न कहीं से प्रसन्न होती है और आपको दुआएं देती है, तो उसका फल जाने अनजाने में आपको मिलता रहता है। इसलिए इन सामग्री को कभी भी आपको इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए, ऐसी जगह पर आपको डालना चाहिए। यदि नदी तालाब आपके पास में नहीं है तो आप किसी गमले में, आपके घर में कोई गमला है तो आप उसमें डाल दें, या आपके घर के आसपास कोई बड़ा झाड़ है जहाँ पर कि किसी के पैर आदि नहीं लगते, जहाँ कोई व्यक्ति वहाँ जाता नहीं है, तो वहाँ पर भी आप जा कर के छोड़ के आ सकते हैं। झाड़ू से कभी भी आपको पूजन सामग्री को साफ नहीं करना चाहिए और उतने ही आदर सत्कार के साथ में जैसे कि आप लेकर के आए थे उसी आदर सत्कार के साथ में उस सामग्री को आपको इकट्ठा करना चाहिए और उसी आदर सत्कार के साथ में आपको उनका विसर्जन करना चाहिए, तो फिर आपको पूजा का फल मिलता है। अन्यथा क्या होता है कि हम पूजा तो कर लेते हैं, लेकिन कुछ छोटी-छोटी इस प्रकार की हमसे गलतियां हो जाती हैं, तो फिर बाद में हमको समझ में नहीं आता है कि हम सब पूजा पाठ तो कर रहे हैं लेकिन उसका फल हमें क्यों प्राप्त नहीं हो रहा है। तो मित्रों, एक बहुत छोटी सी जानकारी हमने आपको दी कि आपकी जो पूजन की जो सामग्री है उसका आपको जो है उचित स्थान पर आपको विसर्जन करना चाहिए, कहीं गलत जगह पर आपको इस प्रकार से नहीं डालना चाहिए जिससे कि आपके पैर इत्यादि लगें। उनका निरादर कभी भी नहीं होना चाहिए। जिस भावना से आप लेकर के आए हैं उसी भावना से आपको उनका विसर्जन करना चाहिए, तो फिर निश्चित रूप से आपकी साधना आपको फलित होगी। आशा है मित्रों यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। आप लोगों ने यदि हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और इसी प्रकार अपना स्नेह व प्यार बनाए रखें। आपका दिन मंगलमय हो, आप लोग खुश रहें, मस्त रहें। माँ गायत्री की असीम कृपा इसी प्रकार आप लोगों पर बनी रहे। हमें आज्ञा दें। नमस्कार। ओम।